तो दोस्तो आज की वीडियो में करने वाला हूँ अन्बॉक्सिंग और रिव्यू नॉइस की ब्रैंड न्योर मोस्ट अवेटेड स्मार्पॉच नॉइस कलर फिट कैलिबर गो की जो की अंडर 1500 रुपीजेट में आपको एकलौती ऐसी स्मार्पॉच मिल जाती जिसमें आपक क्लाउच प्लाउच नॉइस का फीचर मिल जाता है जो की नॉइस की सबसे बड़ी यूएस पी है साती सात दोस्तो इस स्मार्पॉच में आपको 1.69 इंच इसका डिस्प्लेइगा इस वीडियो में आपको ब्लू स्मार्पॉच का डिटेल में अन्बॉक्सिं रिव्यू दि तो बॉक्स के बीचे जैसा आप देख सकते हैं इसमें आपको कुछ अमेजिंग फीचर दिख जाते हैं ऐसा की 1.69 इस का TFT इस्प्ले मुजिक कंट्रोल, हार्ट रेट मॉनिटर, ब्लॉड ऑक्सिजन मॉनिटर, कॉल, SMS, और क्विक रिप्लाइस की ऑप्शन, मुल्टिपल 10 देख सकी बैटरी लाइफ, जो की मैं आपको डीटेल में बताऊंगा की प्राक्टिकल यूज में कितना बैटरी बैकप आपको मिल जाता है, IP68 की वाटर रेजेस्टन और स्ट्रेस मॉनिटर भी इसमें आपको मिल जाता है, तो अगर आपने अभी तक टेक मंजिल को सब्स करें और इस वीडियो को लाइक करके आगे बढ़ते हैं, तो जैसे आप देख सकते हैं, तो जैसे आप तो पे हर बार की तरह हमें नॉइस का टिपिकल पेपर वख जिख जाते हैं जिसकी अभी आपको कोई ज़रबत निया क्यों को इसकी चार्जिविटी और आप सेटप द अगर जल्दी से उतारें और देखें कैसी है इसकी बिल्ट कॉलिटी तो यहां पर आप देख सकते हैं इसका 1.69 इंचिस का अमेजिंग टी डिस्पले आपको दिख जाएगा और यहां पर आपको noise की branding दिख जाएगी और right side में अगर बात करूँ तो यहां पर आपको इसका एक crown दिख जाएगा जो कि functioning है या नहीं वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊँगा और मेरे साफ से दोस्तो इसका answer obvious होगा क्योंकि अंडर 1500 की smart watch है तो दोस्तो build quality के साफ से काफी ज्यादा impression है straps की quality भी काफी ज्यादा soft app को कोई भी problem नहीं आएगी तो अब जल्दी से इसको boot करते हैं और देखते है कैसी इसकी display की quality तो दोस्तो जैसा आप देख सकते हैं मैंने अपनी smart watch को boot कर लिए और अब जल्दी से इसको pair करते हैं इसकी app के साथ जुकिए है noise fit app तो दोस्तो watch को connect करने के लिए आपको noise fit app में login करने और यहाँ पे जैसा आप देख सकते है noise color fit caliber गो show हो जाएगी और within seconds मेरी smart watch pair हो जाएगी smartphone के साथ तो जैसा आप इतर देख सकते हैं यहाँ पे alert आगे है प्रूफ करने का और मैं इसको accept कर लेता हूँ और मेरी smart watch यहाँ pair हो गई है अपनी app के साथ जैसा आप देख सकते हैं काफी easy process था इसको pair करने का अब जल्दी से दिखते है watch का UI और आप का इंटरफेस में आपको वीडियो के इंट दिखा दूँगा तो दोस्तो सबसे पहले अगर बात करूँ smart watch के display की quality की तो viewing angles और overall display बहुत ही ज्यादा amazing है काफी ज्यादा crystal clear display यहाँ पे दिख रहा है तो पर मिल जाते है messages और notifications की option उपर swipe करते है यहाँ पर आपको shortcut bar दिख जाएगा जहाँ पर आपको basic options दिख जाएगी जैसी की settings D&D बगएर और आपको battery backup और connectivity भी दिख जाएगी और अगर हम बात करें left swipe करती क्या मिलता है तो top पे सबसे पहले हमें मिल जाता है activity calculator आगे हाँ पर मिल जाएगा आपको heart rate monitor, stress monitor, breathe monitor और साथ ही साथ music control आप कर सकते है smart watch में और अब अगर बात करें menu की तो जैसी हम button को press करते है यहाँ पर आजाती है हमारी main menu जिसमें noise health में आपको सारे basic health sensors मिल जाएगे और उसके बाद यहाँ पर आपको clock workout यानि कि तो 40 workout modes मिल जाते हैं जो कि आपको category wise divided यहाँ पर दिख जाते हैं raise to wake feature को on off कर सकते हैं और screen time को भी increase or decrease कर सकते हैं और device information में आप जाके देख सकते हैं अपनी watch के बारे में और DND, QR code, reboot की option यहाँ पर दिख जाएगी और अगर आपको power off करने तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं और reset भी कर सकते है smart watch को overall watch का UI बहुत ही ज्यादा smooth है अगर noise की budget की smart watch को consider करो तो यह one of the most affordable smart watch है जो आपको इतने amazing UI और साथ ही साथ quick replies की option के साथ आ जाती है तो यह था इसका basic UI अब जल्दी से देखते हैं कैसी है health sensors की accuracy एक professional oximeter के साथ compare करके सबसे पहले अगर बात करें heart rate monitor गी तो जैसा आप इतर देख सकते हैं यहाँ पे और smart watch में काफी similar reading दिख रहे हैं और almost same reading होगी थी यहाँ पे 98 यहाँ पे दिखा रहा है और 95-96 में fluctuate हो रहा है तो इस बार मैंने जान बुझके budget smart watch होने की वैसे ज्यादा steps चले इसमें ताकि मैं exact accuracy चेक कर पाऊं और 200 steps में दोस्तो इसने calculate के 248 steps जो की बहुत ही ज़्यादा जबरदस accuracy है काफी impress जो मैं इसकी accuracy से और steps calculator की accuracy तो सबसे जबरदस है तो दोस्तो अब अगर बात करें इसके battery review की तो मैं smart watch को काफी दिनों से use करो और मेरे साब से इसका battery backup अराम से 6-7 दिन चल जाता है जो की बहुत ही ज़्यादा amazing है और यहां पर आपको main page पर आपके सारे vitals और stats जिख जाएंगे और अगर बात करूँ आगे आपको क्या दिख जाएगा तो उससे पहले मैं आपको चीज बताना चाहूंगा कि noise की website पर यहां पर इनकी एक sale चल रही है पर आपको noise की website का भी link मिल जाएगा अब अगर बात करें app review की तो जैसा भी तर देख सकते हैं यहां पर explore और shopping वगेरा का feature दिख जाते हैं main feature यहां पर आपको यहां पर my device में दिख जाएगा जिसमें आपको top पर आपके सारे watch faces दिख जाएगे 150 से भी ज्यादा watch faces मिल जाते हैं category wise और custom watch faces भी आप easily लगा सकते हैं notifications की बात करें तो यहां पर major notifications on off कर सकते हैं call alert, health monitor, my alarms, google fit app से connect करने की option और quick replies की option भी इसमें आपको मिल जाती है तो इदर आपको simply अपने quick replies को add और subtract करना है और आप watch से यहां पर SMS और अपनी calls का reply कर सकते हैं और weather settings, world clock, find my device जैसे features मिल जाएंगे और end में आपको camera shutter और sports mode selection दिख जाएगा और device settings की बात करें तो यहां पर आपको basic features मिल जाते हैं जैसे की time बगेर को sync करने का और overall इसका app का experience काफी ज्यादा amazing है तो finally अगर बात करें conclusion की कैसी लगे मुझे noise color fit caliber go तो मेरे इसाब से दोस्तों under 1500 रुपीज क्या under 2000 रुपीज में भी यह one of the best smart watch है अभी क्योंकि इसमें आपको quick replies का feature मिल रहा है बहुत ही ज्यादा amazing build quality मिल रही है काफी ज्यादा light better और ऐसा आप देख सकते है race to wake भी काफी अच्छे से काम कर रहा है smart watch में IP68 की water resistance मिल जाती है आने कि आप छोटे मोटे पानी के splashes में इसको लिजा सकते है 1.5 meter सकते है तो overall package है smart watch अगर आप इसको बाइ करना चाहते है 14.99 रुपीज के price पे तो जल से जल नीचे दियोगे comment section में बताएगा आपका favorite part पहुंचा था इस वीडियो के बारे में और मिलते है नेक्स वीडियो में अगर आपने टेक मंजल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो थांक्यू दोस्तो